हेलो दोस्तों, क्या हाल है आप लोगों के? आई होप आप लोग बहुत बढ़िया होंगे। Mathstaan Official में आपका फिर से बहुत बहुत स्वागत है। आई होप आपका दिन काफ़ी बढ़िया जा रहा होगा। तो आज हम बात कर रहे हैं Uttarakhand LT शिक्षक update के बारे में। काफ़ी सारे लोगों का ये सोचना था या आ, ये मानना था कि भैया इंतज़ार कब तक करें, कब तक हमारे पास में जो है वो न्यूज़ आएंगी और क्या-क्या अपडेट्स होंगी, वो सारी की सारी चीज़ें कब तक मिलेंगी हमारे को। तो उन सब लोगों के लिए हम ये कहना चाहेंगे कि भाई दिवाली पर अच्छी बातें भी होती हैं कभी-कभार। तो दिवाली पर अभी जो है आपका, मैं ये कह सकता हूँ आप सबके लिए तोहफ़ा टाइप का हो गया है जो आपको मिला है। अब आपका इंतज़ार ख़त्म हो चुका है और आपको जो है वो ज़्यादा इंतज़ार नहीं करना पड़ेगा चीज़ों को लेकर और ज़्यादा देर नहीं लगेगी, जो आप सोच रहे हो उतनी देर अब नहीं लगेगी। तो इसी के बारे में आज जो है वो न्यूज़ आई है और न्यूज़ क्या है इस सब के बारे में हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं। और <clears throat> मैं ये कहूँगा कि सबके लिए अच्छी खबर भी है ये, ठीक है। तो बिना किसी देरी के चलिए स्टार्ट करते हैं। ठीक है, जो न्यूज़ है वो रिलेटेड है आज एलटी शिक्षकों से लेकर। एलटी शिक्षकों के ऊपर जो है वो एक सबसे बड़ी बात या सबसे पुरानी चीज़ें जो चल रही थी वो थी उनके वेतनमान को लेकर और ग्रेड पे को लेकर, जो वो कह रहे थे पदोन्नति के लिए, तो वो चीज़ें नहीं हो पा रही थी कुछ टाइम से, जिसके ऊपर अब जो है एक न्यूज़ आज देखने को मिली है जिसमें लिखा हुआ है शिक्षकों को दिवाली के बाद पदोन्नति का तोहफा संभव है और लोक सेवा अधिकरण ने रोक लगा रखी थी इस पर। शासन इस पर जो है वो याचिका जो है वो दाखिल करेगा। बोला क्या गया है, प्रदेश के 2250 शिक्षकों को दीपावली के बाद पदोन्नति का तोहफा मिल सकता है। शासन इस पर लोक सेवा अधिकरण से लगी रोक हटाने के लिए याचिका दाखिल करेगा। ठीक है, इसके अलावा सहायक अध्यापक एलटी के शिक्षकों को पूरी सेवा में एक बार अंतरमंडलीय तबादलों का रास्ता भी खोलने की तैयारी है। शिक्षा महानिदेशालय ने इस संबंध में शासन को फिर से प्रस्ताव भेज दिया है। शिक्षा विभाग में सहायक अध्यापक एलटी के 2250 शिक्षकों की पिछले तीन साल से भी अधिक समय से पदोन्नति जो है वो लटकी हुई है। पदोन्नति सहित विभिन्न मांगों के लिए प्रदेश भर के शिक्षक आंदोलनरत हैं, जिसे देखते हुए शासन ने लोक सेवा अधिकरण में स्थगनादेश रद्द करने के लिए याचिका जो है दाखिल करने का निर्णय लिया है। ठीक है, निर्णय लिया है। शिक्षा महानिदेशक बंशीधर तिवारी ने कहा है कि इस अधिकरण में याचिका दाखिल की जाएगी, याचिका दाखिल की जाएगी, यानी अभी हुई नहीं है, लेकिन हाँ अब बोला है तो इसके आपके जो है आपके लिए अच्छी न्यूज़ है। ठीक है, इसके अलावा सहायक अध्यापक एलटी के अंतरमंडलीय तबादलों के लिए शिक्षा महानिदेशालय ने शासन को भेजे प्रस्ताव में कहा, पूर्व में इस मामले में आ, भी जो है वो शासन को प्रस्ताव भेजा गया था, लेकिन कार्मिक विभाग की ओर से इस पर लोक रोक लगाई गई थी। राज्य शिक्षक संघ प्रतिनिधियों ने बताया है कि तबादला पाने वाले शिक्षकों को मंडल में एक मंडल में एलटी संवर्ग में सबसे कनिष्ठ कर संवर्ग में बदलाव किया जाएगा, जिसे देखते हुए शिक्षकों के अंतरमंडलीय तबादलों की अनुमति दी जाएगी। ठीक है, अब होगा क्या? होगा ये कि चौवन सौ ग्रेड वाले जो शिक्षक हैं उनको राजपत्रित किया जाएगा। ठीक है, तो शिक्षा महानिदेशालय ने शासन को भेजे पत्र में कहा कि चौवन सौ ग्रेड पे यानी ग्रेड वेतन वाले शिक्षकों को राजपत्रित राजपत्रित करने की घोषणा के लिए प्रस्ताव भेजा गया है और 16 अक्टूबर 2023 को भेजे गए प्रस्ताव पर कार्रवाई की जाएगी। ठीक है, <clears throat> तो ये सारी की सारी चीज़ें हैं। इससे पहले भी विभाग में नियुक्ति के लिए 2005 से पहले आवेदन करने वाले शिक्षकों की पुरानी पेंशन और साल में दो बार गृह परीक्षा की शिक्षकों की मांग पर अमल किया जा चुका है। कुछ अन्य पर भी जल्द ही निर्णय लिया जाएगा, यह वंशीधर तिवारी जी ने कहा है। ठीक है, तो ये आज की न्यूज़ है और इसी तरीके से न्यूज़ जो शिक्षा जगत की होती है इसके लिए हमारे साथ में बने रहिए। तब तक के लिए धन्यवाद, थैंक यू.